Hi everyone, Java interviews में आपसे पूछा जा सकता है कि नेस्टेड या फिर इनर क्लास क्या होती है जावा के अंदर। इस केस में आप लोग बताओगे कि जब हम लोग एक क्लास के अंदर एक और क्लास बना लेते हैं तो जो अंदर वाली क्लास होती है ना उसको नेस्टेड या फिर इनर क्लास बोला जाता है। और ये क्लास जो बाहर वाली क्लास के जितने भी फंक्शंस और प्रॉपर्टीज होती है ना सबको एक्सेस कर सकती है, चाहे वो पब्लिक हो, चाहे वो प्राइवेट हो, चाहे वो प्रोटेक्टेड हो। सो, इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं नेस्टेड या फिर इनर क्लास। और आपके लिए भी एक छोटा सा क्वेश्चन है जो आप चाहो तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो कि सब क्लास और nested class इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है। इसके ऊपर मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, तब आपको इसके बारे में डिटेल में पता चल जाएगा। Thank you so much for watching this video. And ये हमारी प्लेलिस्ट है जहां पे जावा के बहुत सारे क्वेश्चंस आने वाले हैं। आठ क्वेश्चन अभी आ चुके हैं, नाइन्थ क्वेश्चन बना रहा हूँ। ये कंप्लीट प्लेलिस्ट रहेगी मेरे हिसाब से, इसके अंदर पचास से साठ क्वेश्चन आने वाले हैं। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना। ये मेरा गूगल पे और पेटीएम नंबर है अगर आप लोग डोनेशन करना चाहते हो तो। Thank you guys.